हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel smart Tarika. दोस्तों फाइनली इंडियन गवर्नमेंट ने फर्स्ट टाइम crypto tax पर बात की है और 30 परसेंट टैक्स है वो लगा भी दिया है। लेकिन जब से ये न्यूज़ निकल के आई है, इंडियन क्रिप्टो होल्डर्स को समझ नहीं आ रहा है कि इस न्यूज़ पर खुश होना है या दुखी होना है, क्योंकि गुड न्यूज़ ये है कि फाइनली इंडिया में क्रिप्टो करेंसी है वो लीगल हो चुकी है, क्योंकि किसी भी इलीगल चीज़ पर गवर्नमेंट टैक्स नहीं लगा सकती है। तो ये तो कन्फर्म हो चुका है कि इंडिया में अब क्रिप्टो करेंसी पर जो बैन है वो लगने वाला नहीं है या क्रिप्टो बैन वर्ड कभी हमें सुनने को भी नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों बैड न्यूज़ ये है कि जो टैक्स लगा है वो थर्टी परसेंट लगा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। इंडिया में किसी भी चीज़ पर थर्टी परसेंट टैक्स नहीं लगा है जो क्रिप्टो पर लगा है, तो काफ़ी ज़्यादा टैक्स लगा है। अगर आप किसी भी क्रिप्टो एक्सचेंज से अपने बैंक अकाउंट में एक लाख रुपए का ट्रांजैक्शन करते हो तो आपके अकाउंट में आएंगे सत्तर हज़ार रुपये, तीस हज़ार रुपये आपके कट जाएंगे, क्योंकि आपको लगेगा थर्टी परसेंट टैक्स, जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है। कभी-कभी तो इतना स्मॉल इन्वेस्टर का प्रॉफिट भी नहीं होता है, तो काफ़ी ज़्यादा दोस्तों जो टैक्स है वो लगने वाला है। लेकिन बैड न्यूज़ ये है दोस्तों कि अगर आपको प्रॉफिट होता है, हमको प्रॉफिट होता है, तब तो हम थर्टी परसेंट टैक्स है वो दे ही देंगे, लेकिन अगर हमको लॉस भी होता है तब भी हमें थर्टी परसेंट दोस्तों जो टैक्स है वो देना पड़ेगा। यहाँ पर लॉस पे कोई छूट नहीं मिलने वाली है, प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, दोनों ही कंडीशन में हमें थर्टी परसेंट जो टैक्स है वो देना ही पड़ेगा। लेकिन दोस्तों अब मेन टॉपिक हमारा ये आता है कि जो थर्टी परसेंट टैक्स है क्रिप्टो पर जो इंडियन गवर्नमेंट ने लगाया है, इसे ये लागू कब से करेंगे, कब इसे इंडियन गवर्नमेंट अप्लाई करने वाली है। दोस्तों इसके लिए अभी इंडियन गवर्नमेंट ने हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम दिया है। ये दोस्तों जो टैक्स है वो लागू होने वाला है एक अप्रैल दो हज़ार तेईस को। तो अभी काफ़ी टाइम है हमारे पास, लगभग एक साल से भी ज़्यादा टाइम है जब तक हमको यहाँ पर थर्टी परसेंट जो टैक्स है वो लगने वाला नहीं है। एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से ये जो टैक्स है थर्टी परसेंट वो लागू हो जाएगा। जब तक हम आसानी से यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, हमें कोई भी यहाँ पर टैक्स देने की जरूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों अब आगे अगर हम फ्यूचर की बात करें तो इंडिया में जो क्रिप्टो करेंसी का बूम था दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा था। नए नए क्रिप्टो होल्डर, स्मॉल इन्वेस्टर जो क्रिप्टो करेंसी में वो आते हुए जा रहे थे। लेकिन अब दोस्तों थर्टी परसेंट टैक्स लगेगा, इससे होगा ये कि जितने भी स्मॉल होल्डर आ रहे थे, स्मॉल इन्वेस्टर आ रहे थे, जो कम टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे थे, वो अब थोड़ा इन्वेस्टमेंट करना यहाँ पर बंद कर देंगे, क्योंकि थर्टी परसेंट तो उनको टैक्स ही लग जाएगा, काफ़ी ज़्यादा टैक्स लगेगा। लेकिन दोस्तों इससे एक चीज़ यहाँ पर फ़ायदा भी होने वाला है कि जितने भी बड़े बड़े होल्डर है जो यहाँ पर वेट कर रहे थे कि कब इंडिया में क्रिप्टो करेंसी लीगल हो, तब कहीं ना कहीं इंडिया में क्रिप्टो करेंसी है वो लीगल हो चुकी है, क्योंकि किसी भी इलीगल चीज़ पर गवर्नमेंट है वो बैन नहीं लगाती है। तो अब दोस्तों जितने भी बड़े बड़े होल्डर थे वो अब आपको यहाँ पर इंडिया में क्रिप्टो में आते हुए नजर आएंगे, लेकिन जितने भी स्मॉल होल्डर थे वो अब कहीं ना कहीं क्रिप्टो से दूर होते हुए नजर आएंगे। आपको क्या लगता है दोस्तों, जो इंडियन गवर्नमेंट ने थर्टी परसेंट टैक्स लगाया है वो सही है या गलत है, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे भी इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.